हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले फ्रेंड जो कि मेरे पास है OPPO A71। तो मैं इसमें बात करने वाला हूँ date and time को कैसे चेंज करते हैं। अगर आपके पास कोई सा भी एंड्रॉयड डिवाइस है या अगर आपके पास ओप्पो का कोई सा भी हैंडसेट है तो आप उसमें भी date and time को चेंज कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको कर लेना है सबसे पहले आपको ओपन सेटिंग्स को कर लेना है ओपन। ओपन करने के बाद जो है आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब जो है सबसे टॉप में देख सकते हैं सर्च सेटिंग्स का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये सभी डिवाइस में होता है। तो यहाँ पे जो है आपको लिख देना है date and time. तो यहाँ पे लिख देंगे तो आपको ऑलरेडी यहाँ से भी मिल जाएगा। अगर आपके फ़ोन में सेटिंग्स का ऑप्शन नहीं है तो उसके लिए क्या करें, उसके लिए आपको जाना होगा बैक, और बैक जाने के बाद जो है आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है, और स्क्रॉल करने के बाद जो है आपको जाना है एडिशनल सेटिंग्स में, कर लेना है इसे ओपन। ओपन करने के बाद आपको दूसरे नंबर पे date and time का ऑप्शन मिल जाता है, तो कर लेना है इसे ओपन। ओपन करने के बाद जो है यहाँ पे इन दोनों को कर लेना है ऑफ। ऑफ करने के बाद जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे सेट टाइम का ऑप्शन आ चुका है, तो कर लेना है इसे ओपन। ओपन करने के बाद जो है यहाँ पे जो भी तारीख हो, जो भी महीना हो, आपको वो डाल देना है ऊपर नीचे स्लाइड करके, स्क्रॉल करके। फिर उसके बाद जो है यहाँ पे आपको कर देना है कितने बजे और कितने मिनट और ए एम पी एम, तो आपको यहाँ कर लेना है, ठीक है। और करने के बाद इन दोनों को कर देना है ऑफ। और ऑफ करने के बाद जो है ऑफ इसलिए किया, किया जाता है, जैसे कि अगर आपका बाई चांस फ़ोन ऑफ भी हो जाता है तो date and time आपको बार-बार सेट नहीं करने की ज़रूरत पड़ेगी, तो आपका जो है एकदम फिक्स रहेगा और एक जगह पर ही रहेगा। तो आज के वीडियो में आपने सीख लिया date and time को कैसे सेट करते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब, लाइक, बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।